हेलो गाइस, मेरा नाम RAJNISH कुमार और एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने इस यूट्यूब चैनल में। तो आज दोस्तों हम लोग बात करने करने वाले हैं डिप्लोमा फर्स्ट ईयर से रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस होंगे, चाहे वो सेशनल से रिलेटेड क्वेश्चंस हो, चाहे फर्स्ट ईयर में पूछे गए क्वेश्चंस हो, उसी के अंतर्गत मैं आज बात करने वाला हूँ SOCIAL PHARMACY। और उसमें एक पूछा गया क्वेश्चन जो कई बार सेशनल एग्जाम्स हो चाहे फर्स्ट ईयर का एग्जाम हो हमारे डिप्लोमा का, उसमें पूछा जाता है। इसमें यह पूछा गया कि write in brief about the scope of SOCIAL PHARMACY, कि आखिर SOCIAL PHARMACY का स्कोप क्या है उसके बारे में आप बताइए। तो सबसे पहले हम लोग समझ लेते हैं कि SOCIAL PHARMACY होती क्या है। जहां भी हम लोग रोल ऑफ मेडिसिन्स यानी मेडिसिन्स की स्टडी, रोल उसका जो हम लोग स्टडी करते हैं वो साइंटिफिक, सोशल और ह्यूमनिस्टिक पर्सपेक्टिव से, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, SOCIAL PHARMACY। और यह जो डेवलप हुआ, इमर्ज जो हुआ, यह बिहेवियर साइंस हो, क्लिनिकल साइंसेज हो, इन तमाम अल-, अलग और अन्य साइंसेज से इसका डेवलपमेंट इमरजेंस बेसिकली हुआ है। और यदि हम लोग SOCIAL PHARMACY पढ़ते हैं तो यदि हम लोग एक एग्जाम्पल हैं एक फार्मासिस्ट की, यदि उसके पास कोई पेशेंट जाता है और उसकी पर्ची में उ-, विभिन्न प्रकार की बीमारियों का उसको पता चलता है कि एक फार्मासिस्ट को कि उसको विभिन्न प्रकार की बीमारियां हैं, तो वह उसको, उस पेशेंट की बीमारी को दूसरे के सामने रिवील नहीं करता है, नहीं बताता है। तो ये कहीं ना कहीं ह्यूमनिस्टिक पर्सपेक्टिव, मानवीयता का जो नज़रिया है, जो उसकी स्टडी थी SOCIAL PHARMACY के अंतर्गत, वह उसको बताता है। तो यह तो बात हुई SOCIAL PHARMACY क्या है। अब यदि हम लोग बात करें इनके विभिन्न पॉइंट्स को, तो विभिन्न पॉइंट्स को आप इस तरीके से ध्यान, याद रख सकते हैं कि जब भी कोई एक व्यक्ति या फार्मासिस्ट की जो भी पढ़ाई कर रहा है वह एक फार्मासिस्ट बन जाता है तो कहीं ना कहीं उसके पास हेल्थ इन्फॉर्मेशन आ जाएगी और हेल्थ इन्फॉर्मेशन उसको तमाम सब्जेक्ट्स के माध्यम से आएगी और उससे वह क्या करेगा, आगे चलकर उसकी इच्छा हुई कि मैं हेल्थ सर्विसेज प्रोवाइड कराऊं तो हेल्थ सर्विस उसकी एक अलग स्कोप हो जाएगी। और उसकी यह भी इच्छा हुई कि क्योंकि मैंने SOCIAL PHARMACY पढ़ी है तो मैं चीपर से चीपर मेडिसिन्स यानी pharma को इकोनॉमिक्स फॉर चीपर मेडिसिन्स यानी चीपर मेडिसिन्स वनरेबल ग्रुप्स को प्रोवाइड कराऊं। और इसमें कहीं ना कहीं उसकी यह भी आगे इच्छा होगी कि मैं एक अच्छा ड्रग इंस्पेक्टर बन जाऊं, तो उसमें कहीं ना कहीं वो लीडरशिप एंड गवर्नेंस यानी सरकार में अपनी भूमिका और उसमें जाने का प्रयास ड्रग इंस्पेक्टर के माध्यम से वह करेगा। तो आइए चलिए हम लोग देख लेते हैं वन बाई वन पॉइंट्स को कि स्कोप ऑफ SOCIAL PHARMACY क्या है। चलिए सबसे पहला हम लोग बात करते हैं medicines, biomedical products and technologies. दोस्तों यदि हम लोग बात करें तो इससे कोई भी अछूता नहीं है, हम सभी भली भांति परिचित हैं कि किस प्रकार से आज का युग जो है वह एक टेक्नोलॉजी से भरा हुआ युग युग है, इंटरनेट ने भी एक महान क्रांति ला दी है। तो कुछ ऐसा ही हमें PHARMACY के अंतर्गत स्कोप ऑफ PHARMACY जो है SOCIAL PHARMACY के अंतर्गत देखने को मिलता है कि चाहे वो मेडिसिन्स का एरिया हो, चाहे बायोमेडिकल्स प्रोडक्ट्स हो, चाहे टेक्नोलॉजीज हो। यानी इस समय यदि हम लोग बात करें आज के युग में तो नई नई टेक्नोलॉजीज आ रही हैं, चाहे नई नई चुनौतियाँ आ रही हैं, चाहे वो मेडिकल्स के क्षेत्र में हो। टेक्नोलॉजीज़ की यदि हम लोग बात करें तो वो मेडिकल में नई नई टेक्नोलॉजीज हम लोग को देखने को मिल रही है। और हम सभी जानते हैं कि किस प्रकार से चेचक से वैक्सीन की जो शुरुआत हुई थी वो आज हमें कोरोना के वैक्सीन तक देखने को मिलती हैं। तो इससे कहीं ना कहीं केवल जो हमारा जो बीमारी है, जो भी विभिन्न प्रकार की बीमारियां हैं, उसमें यदि हम लोग बात करें तो केवल मेडिसिन, मेडिसिनल प्रोडक्ट्स तक केवल PHARMACY की यदि बात करें तो वो सीमित नहीं है, वो बल्कि बायोलॉजिकल जो भी प्रोडक्ट्स है जिसमें वैक्सीन्स की जैसे मैंने अभी बात की, वो खास तौर से हमें देखने को मिलती है। और ये सारी चीज़ें तो आती ही आती हैं, इसके साथ ही साथ चुनौतियाँ भी हमें देखने को मिलती हैं। तो इसके लिए कहीं ना कहीं एक फार्मासिस्ट को यह ज़रूरी है कि जब भी इस प्रकार की समस्याएँ जो आज के आधुनिक समय में देखने को मिल रही हैं, ना केवल मेडिसिनल प्रोडक्ट्स के रूप में बल्कि बायोलॉजिकल प्रोडक्ट्स के रूप में भी, तो उसको कहीं ना कहीं दूर करने की, उसकी क्वालिटी, उसकी सेफ्टी, उसकी एफिकेसी को श्योर करने की जिम्मेवारी किसके ऊपर आ जाती है, एक फार्मासिस्ट के ऊपर भी आ जाती है। अगले अगर इसकी स्कोप की बात करें तो वह है हमारा pharmacist as a health care provider. यदि कोई व्यक्ति फार्मासिस्ट बन जाता है बन जाता है या सरकारी नौकरी के माध्यम से वो फार्मासिस्ट बन जाता है, उसमें चला जाता है, तो उसकी कहीं ना कहीं ये जिम्मेवारी है और एक नागरिक होने, होने के नाते भी उसकी यह जिम्मेवारी है कि वह क्या करे, उसके पास एक अच्छी खासी हेल्थ से रिलेटेड जानकारियाँ होनी चाहिए, वह क्वालिफाइड होना चाहिए, वह स्किल्ड होना चाहिए। और यह इसलिए ज़रूरी है ताकि कहीं ना कहीं हम लोग देखते हैं कि व्यापक स्तर पर कई तरह की बीमारियाँ हम लोग को देखने को मिलती है। तो इससे जब भी वो पेशेंट से मिले तो ख़ास तौर से वह ध्यान रखे कि उसका फीडबैक भी, पेशेंट जो फीडबैक है वह उसको ले, और इसका यूज वो कहाँ कर सकते हैं, जो जो पॉलिसीज़ बनाई जाती हैं उसमें इसका यूज किया जा सकता है। क्यों कि आगे से जो भी पेशेंट रिलेटेड जो भी फीडबैक आया उसको कम किया जा सके, अर्थात कंप्लेंट्स को कम किया जा सके और अधिक से अधिक पेशेंट को सेटिस्फैक्शन दिया जा सके। अर्थात इस पॉइंट में यह बात हो रही है कि फार्मासिस्ट जो as a health care provider है उसकी कहीं ना कहीं यह भूमिका बताई जा रही है कि प्रोडक्ट ओरिएंटेड जो सर्विस की जो बात की जाती थी, आज हम लोग देखते हैं कि तमाम कंपनियां अपने प्रोडक्ट को बेचने में लगी हुई है और तमाम तरह की दवाइयाँ बेचती हैं, तो उससे हटकर कहीं ना कहीं पेशेंट ओरिएंटेड सर्विसेज की बात की जाए, उसके इंटरेस्ट के अनुसार उसको क्या तकलीफ़ है, उसको क्या बीमारी है, उसकी डिग्निटी का ख्याल रखा जाए, उसके इंटरेस्ट का ख्याल रखा जाए और उसके अनुसार उसको ट्रीट किया जाए, उसकी जो भी प्रॉब्लम्स है, हेल्थ रिलेटेड थ्रेट्स हैं, उनको कम किया जाए। As a health care provider कौन कर सकता है? ये फार्मासिस्ट कर सकता है। ये था इसका सेकंड स्कोप। थर्ड की यदि बात करें तो हम लोग pharmaco economics for cheaper medicine. तो दोस्तों हम लोगों ने बात किया कि किस प्रकार से यदि कोई भी, यदि हम भी यदि SOCIAL PHARMACY पढ़ते हैं तो कहीं ना कहीं ह्यूमनिस्टिक पर्सपेक्टिव यह होना चाहिए। और आज हम लोग देखते हैं कि बड़े पैमाने पर जेनरिक दवाइयाँ भी खास तौर से एक अल्टरनेटिव के रूप में हमें देखने को मिलती है, जो पेटेंट रहित होती है, पेटेंट उनके ऊपर नहीं होता है, जो कि काफ़ी सस्ती दवाइयाँ मिलती हैं। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर फार्मासिस्ट का यह रोल हो जाता है कि जो भी हमारे जनता है उसको चीपर से चीपर मेडिसिन, सस्ती से सस्ती मेडिसिन दवाइयाँ दिलवाए। क्योंकि हम लोग जानते हैं कि हमारी भारत की जो आबादी है वो लगभग 140 करोड़ है और, है और उसमें से 80 करोड़ लोग जो हैं वो क्या है, वनरेबल हमारा ग्रुप है। तो कहीं ना कहीं उनको कॉस्ट इफेक्टिव उनको दवाइयाँ पहुँचाने की, उनको उपलब्ध कराने की जानकारी उनको देने की जिम्मेवारी किसकी हो जाती है, यहाँ पर फार्मासिस्ट की हो जाती है। और इसके लिए वो क्या कर सकता है, हम लोगों ने देखा ही था कि जो डेवलपमेंट ऑफ हेल्थ पॉलिसी है, पब्लिक हेल्थ पॉलिसी है, जो हम लोग यहाँ भी देखेंगे लीडरशिप एंड गवर्नेंस में, उसके माध्यम से वहाँ पर अपने वह सुझाव देकर विभिन्न बड़े पदों पर वह जाकर, जैसे ड्रग इंस्पेक्टर हो गया, वह इस जो समस्या है और इसके साथ ही साथ जो चीपर मेडिसिन्स हैं उसको रिलेटेड, उसको लेकर अपनी बातों को यहाँ पर वह रख भी सकता है। और इसके साथ ही साथ अगले यदि हम लोग पॉइंट की बात करें तो वह है हमारा हेल्थ सर्विसेज। हम सभी जानते हैं कि जो एक फार्मासिस्ट होता है वो दवाइयों का एक्सपर्ट माना जाता है और एक्सपर्ट हो जाता है अगर वो विभिन्न डिग्रियां करे, उसमें एक्सपर्टीज़ अगर हासिल करे तो उससे कहीं ना कहीं उसकी यह जिम्मेवारी बनती है कि वह जो भी दवाई प्रोवाइड कराए वह पहले नंबर तो सेफ हो और अ, सस्ती तो हो ही, उसके साथ ही साथ उसकी एफिकेसी हो, उसमें क्वालिटी हो, वो अच्छा से अच्छा हो, उसका थेरेपेटिक इफ़ेक्ट अच्छा हो। और इसके लिए कहीं ना कहीं एक फार्मासिस्ट या रिस्पॉन्सिबल होता है, उसकी भी एक जिम्मेवारी बनती है। और इसके लिए वह यह, यह भी ज़रूरी है कि वो अपनी जो भी उसके पास नॉलेज है आज के इस युग में विथ सब्जेक्ट कॉम्पिटेंसी, उसको रिक्विजिट जो स्किल है, जो डिमांड है उसके अनुसार, क्योंकि आज के युग में हम लोगों ने देखा है कि कोरोना किस तरीके से वायरस के रूप में कोरोना की बीमारी बड़े व्यापक रूप में आया था, तो उसके अनुसार उसकी, उसके मेडिकल डिवाइसेस हों, उससे रिलेटेड दवाइयाँ हों, उनके क्या यूजेस हैं, उनके क्या रिस्क हैं, उनकी उसको नॉलेज होनी चाहिए, तभी तो वह पेशेंट को बता पाएगा। अगले पॉइंट की यदि हम लोग बात करें तो वह है हमारा हेल्थ इंफॉर्मेशन। तो यदि किसी के पास भी यदि हेल्थ इंफॉर्मेशन आ जाता है तो कहीं ना कहीं हम लोग जानते हैं कि इसमें सबसे इम्पोर्टेंट जो हेल्थ इंफॉर्मेशन आती है उसको कहाँ से आती है फार्मासिस्ट को, क्योंकि मोस्ट एक्सेसिबल पर्सन जो है वो हेल्थ केयर सिस्टम में कौन है, एक फार्मासिस्ट है। तो इससे कहीं ना कहीं वो व्यापक स्तर पर जुड़ा रहता है किन किन प्रोग्राम से, चाहे वो स्क्रीनिंग प्रोग्राम हो, सर्विलेंस प्रोग्राम हो, तो इन सभी चीज़ों का उपयोग कर कर वो जो पब्लिक है हेल्थ जो पॉलिसीज़ है जो डेवलप की जाती है गवर्नमेंट के द्वारा, गवर्नेंस के द्वारा, उसमें रोल प्ले कर सकता है और उनको डेली बाय डेली रिलायबल और टाइमली उनको इन्फॉर्मेशन दे सकता है कि किस प्रकार से स्वास्थ्य से रिलेटेड हजार्ड्स हैं, समस्याएं चल रही हैं। तो उसके माध्यम से as a health information pharmacist, क्योंकि वो व्यापक स्तर पर जुड़ा रहता है, मोस्ट एक्सेसिबल पर्सन होता है, तो वह इसके माध्यम से लीडरशिप एंड गवर्नेंस में भी रोल प्ले कर सकता है। कैसे हम लोग, हम सभी जानते हैं कि चाहे अगर कोई इमरजेंसी सिचुएशंस आ जाती है, कंडीशंस आ जाती है, तो उसमें डिजाइनिंग, डिजाइन करना हो, कोई प्लान हो, चाहे प्रोटोकॉल्स हो, उसमें किस तरीके से रिसोर्सेज का यूज़ करना है, उसको मोबिलाइज करना है, किस दिशा में यूज़ करना है ताकि उसका अच्छे से मेडिकेशन यूज हो सके और प्रॉपर मात्रा में जो जो वनरेबल ग्रुप है, जो संवेदनशील ग्रुप है भारत और हमारी कंट्रीज़ में या अदर कंट्रीज़ की भी बात करें, तो उनको वह प्रोवाइड हो सके इजी से इजीली और अच्छे तरीके से, प्रॉपर तरीके से सभी को डिस्ट्रीब्यूट हो सके। तो कहीं ना कहीं एक तरीके से लीडरशिप एंड गवर्नेंस में भी मेन इंपॉर्टेंट रोल किसका होता है, एक फार्मासिस्ट का होता है। और उनका यह खास तौर से प्रयास रहता है कि कहीं ना कहीं जो डिजीज़ है उसको लिंक किससे किया जाए, ड्रग से। यानी डिजीज़ के, डिजीज़ को वो एक ब्रॉडर वे में, एक ब्रॉडर कॉन्टेक्स्ट में देखते हैं और उसके लिए क्या यूटिलाइज, कौन सा ड्रग यूटिलाइज किया जा सकता है उसके समस्या को सॉल्व करने के लिए, उस बीमारी को सॉल्व करने के लिए, वो तमाम तरह के सुझाव इनके माध्यम से दिए जाते हैं जो कि हेल्प करते हैं भारत की जो पब्लिक हेल्थ रिलेटेड जो डेवलपमेंट पॉलिसी है उसमें ये कहीं ना कहीं इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं हैं और इसी के माध्यम से हम लोग देखते हैं कि किस प्रकार से एक देश में अगर एक अच्छी डेवलपमेंट ऑफ हेल्थ पॉलिसी होगी तो एक देश का नागरिक, वहाँ का समाज क्या होगा, स्वस्थ होगा और खुशहाल होगा। तो ये था आज का तमाम discussion scope of social pharmacy पर। तो कैसा लगा आप ज़रूर बताएं। Thank you, धन्यवाद।